Hello dear students, welcome to the Gateway Classes. My name is Gulshan Kumar और मैं आपको पढ़ा रहा हूँ Engineering physics. Engineering physics में हमारे यूनिट चल रही है Quantum Mechanics और आज हमारा Quantum Mechanics का लेक्चर नंबर सेवन है और आज के लेक्चर के हमारे टॉपिक हैं Schrodinger wave equation, जिसके अंदर हम दो टाइप की इक्वेशन पढ़ेंगे, time independent Schrodinger wave equation और time dependent Schrodinger wave equation. उसके बाद हम आज के लेक्चर में पढ़ेंगे Born interpretation of wave function. Lecture को स्टार्ट करने से पहले मैं उन स्टूडेंट्स को बता देता हूं जिनको अभी तक नहीं पता है कि Gateway Classes ऐप पर बीटेक फर्स्ट ईयर के सभी सब्जेक्ट का फुल कोर्स अवेलेबल है। सब्जेक्ट की लिस्ट आपको यहां पर दी गई है और सभी सब्जेक्ट के अंदर आपको वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे, पीडीएफ नोट्स मिलेंगे, पीवाईक्यूज मिलेंगे और डीपीपीज मिलेंगी। और बीटेक फर्स्ट ईयर का कॉम्बो पैक भी अवेलेबल है जिसके अंदर ये सारे सब्जेक्ट आपको एक साथ मिल जाएंगे। सभी कोर्सेज का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर किसी स्टूडेंट की कोई क्वेरी है तो वो स्टूडेंट हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कर सकता है। अब हम स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर और सबसे पहले बात करेंगे कि wave function क्या होता है। देखिए, हमें Schrodinger wave equation पढ़ना है, तो Schrodinger wave equation को पढ़ने से पहले थोड़ा सा हम समझ लेते हैं कि wave function क्या होता है। wave function, तो देखिए इससे पहले हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं Quantum Mechanics के अंदर कि जो मूविंग Particle होता है उसके साथ में वेव एसोसिएटेड होती है और जो वेव एसोसिएटेड होती है उसको हम कहते हैं matter wave या फिर de-Broglie wave. बात समझ में आ रही है? तो ये जो matter wave होती है, matter wave, matter wave के बिहेवियर को डिस्क्राइब करने के लिए हम wave function का यूज करते हैं। बात समझ में आ रही है ना? देखिए, the wave function describe the behaviour of wave associated with moving particle. Moving particle के साथ में जो वेव एसोसिएटेड होती है उसके बिहेवियर को एक्सप्लेन करने के लिए हम wave function का यूज करते हैं। बात समझ में आ गई? और देखिए इसकी तीन डेफिनेशन मैंने यहाँ पर लिखी है। The state of particle at any instant is represented by wave function. देखिए Particle, Particle के साथ में वेव एसोसिएटेड होगी तो Particle की स्पेस के अंदर क्या पोजीशन होगी उसको आइडेंटिफाई करने के लिए या उसको रिप्रेजेंट करने के लिए हम wave function का यूज करते हैं, है ना। रिप्रेजेंट करने के लिए, आइडेंटिफाई करने के लिए नहीं। आइडेंटिफाई करने के लिए तो हम Schrodinger wave equation का यूज करेंगे। और क्या कह सकते हैं, the quantity whose variation build up matter wave, मतलब wave function एक ऐसी क्वांटिटी है जिसके वेरिएशन से क्या बनती है, matter waves बनती है। तो ये होता है हमारा wave function और इसी wave function का हम यूज करेंगे किसमें, Schrodinger wave equation में। उसके आगे देखिए, Schrodinger wave equation describe the wave motion of matter wave. अब देखिए Schrodinger wave equation क्या है? Schrodinger wave equation एक्चुअल में जो matter wave होती है, matter wave के मोशन को डिस्क्राइब करने के लिए हम Schrodinger wave equation का यूज करते हैं और इसीलिए Schrodinger wave equation को Equation of motion of matter wave कहते हैं। जैसे क्लासिकल मैकेनिक्स में न्यूटन लॉज ऑफ मोशन होते हैं, सिमिलरली Quantum Mechanics के अंदर Schrodinger wave equation होती है। यानी कि क्लासिकल मैकेनिक्स में जो काम न्यूटन लॉज ऑफ मोशन का है वही काम Quantum Mechanics के अंदर Schrodinger wave equation का होता है। तो मुझे लगता है ये बेसिक बात आपको समझ में आ गई होगी। अब हम यहाँ पर स्टार्ट करते हैं Schrodinger wave equation का डेरिवेशन, जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए Time-dependent और टाइम इंडिपेंडेंट दोनों ही डेरिवेशन आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यूनिवर्सिटी एग्जाम में ये बहुत बार पूछे जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो Schrodinger wave equation में पहला डेरिवेशन हम करेंगे time dependent Schrodinger wave equation का। Time dependent Schrodinger wave equation, यानी कि यहां पर जो हमारे पास फाइनल इक्वेशन आएगी उसमें टाइम होगा, ये इक्वेशन टाइम के ऊपर डिपेंड करेगी। तो अब ध्यान दीजिए इस डेरिवेशन को कहां से स्टार्ट करना है और किस तरीके से हमें यह डेरिवेशन करना है। देखिए अगर मैं क्लासिकल मैकेनिक्स की बात करूं तो क्लासिकल मैकेनिक्स में आप लोगों ने वेव, वेव का चैप्टर पढ़ा है और वहां पर आपने पढ़ा होगा कि जो वेव का मोशन होता है उसको हम डिस्क्राइब करने के लिए डिफरेंशियल इक्वेशन का यूज करते हैं। तो देखिए वहां पर जो डिफरेंशियल इक्वेशन होती थी वो कुछ इस टाइप की होती थी, del two phi upon del x square, del x square is equal to one upon c square del two phi upon del t square. This is the differential equation to describe the wave motion. बात समझ में आ रही? तो यहां पर हम Schrodinger wave equation का जो डेरिवेशन को स्टार्ट करेंगे वो हम डिफरेंशियल इक्वेशन से स्टार्ट करेंगे। ये डिफरेंशियल इक्वेशन क्लासिकल मैकेनिक्स में हम पढ़ते थे, तो यहां पर भी हम यहीं से स्टार्ट करेंगे, बस डिफरेंस क्या आएगा, यहां पर फाई है, फाई के प्लेस पर हम यहां पर क्या लेंगे, wave function लेंगे। और wave function को हम रिप्रेजेंट किससे करते हैं ये भी मैं आपको बता दूं। wave function को रिप्रेजेंट किया जाता है इस सिंबल से, और ये जो सिंबल यहां पर लिखा है, ये जो सिंबल यहां पर लिखा है ये होता है साई का सिंबल, है ना। इसको लिखते ऐसे हैं पी एस आई, लेकिन इसको रीड करते हैं साई। तो ये साई का सिंबल है, है ना, wave function. तो यहाँ पर बस फाई की जगह आ जाएगा क्या आपका wave function, और यहाँ पर सी क्या वेलोसिटी ऑफ लाइट है, जबकि हम यहाँ पर जो बात कर रहे हैं वो मैटर वेव की बात कर रहे हैं, और मैटर वेव के केस में हम वेलोसिटी किसकी लेंगे, पार्टिकल की, वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल। तो यहाँ पर सी की जगह वी आ जाएगा, तो ये डिफरेंस रहेगा यहाँ पर। तो अब ध्यान दीजिए वही लिखा है कि the differential equation of a wave motion of a particle in one dimension. अच्छा ये जो इक्वेशन है ये वन डायमेंशन के लिए है, हम इसको थ्री डायमेंशन के लिए भी लिख सकते हैं। थ्री डायमेंशन में क्या होगा, देखो यहाँ del two phi upon del x square है, तो इसमें दो टर्म और आ जाएंगी, del two phi upon del y square, del two phi upon del z square.
तो आप इस डेरिवेशन को वन डायमेंशनल इक्वेशन लेकर भी सॉल्व कर सकते हैं और थ्री डायमेंशन से भी सॉल्व कर सकते हैं, दोनों तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, दोनों तरीके से आपकी Schrödinger wave equation आ जाएगी। तो आसान क्या है? आसान है वन डायमेंशन इक्वेशन को लेके हम सॉल्व करेंगे और उसके बाद जो फाइनल रिजल्ट होगा उसको थ्री डी में भी लिख देंगे। हम सॉल्व करेंगे वन डी में, लेकिन रिजल्ट हम थ्री डी में भी लिख सकते हैं। तो अब मैं इसी इक्वेशन को यहां पर लिखूंगा, किसके लिए? पार्टिकल के लिए। देखिए कैसे लिखेंगे, del two phi, del two phi, sorry phi नहीं आएगा यहां पर, साई आएगा। Del two psi upon del x square is equal to one upon v square, यहां पर सी नहीं आएगा, वी आएगा, that is velocity of particle, del two psi upon del t square. ये हमारे पास इतना चेंज आएगा, ये हम क्लासिकल मैकेनिक्स में पढ़ते थे। अब देखिए क्या करना है इसके आगे। तो ये हमारी क्या होगी, डिफरेंशियल इक्वेशन होगी। यहीं से हमें स्टार्ट करना है अपने Schrödinger wave equation के डेरिवेशन को, चाहे Time-dependent हो या टाइम इंडिपेंडेंट हो, हमें यहीं से स्टार्ट करना है। अब यहां पर ध्यान देना, इसके बाद मैं आपको टाइम इंडिपेंडेंट कराऊंगा। तो Time-dependent और टाइम इंडिपेंडेंट दोनों इक्वेशन का 70% पार्ट स्टार्टिंग का सेम है। बात समझ में आ रही है? तो इसलिए इसको बहुत ध्यान से समझना है। अगर आपको ये समझ में आ गया तो मान के चलिए आपको टाइम इंडिपेंडेंट भी समझ में आ गया। तो ये हमारे पास है डिफरेंशियल इक्वेशन। क्या है? Differential equation. The differential equation of a wave motion of a particle in one dimension. ये वन डायमेंशन में लिखी मैंने। अब मुझे क्या करना है, इसका जनरल सॉल्यूशन लिखना है। Now the general solution, the general solution, the general solution of equation one, इसको मैं इक्वेशन वन मान लेता हूं, इसको मैंने मान लिया, this is the equation number one. तो अब मैं यहाँ पर इस इक्वेशन नंबर वन का जनरल सॉल्यूशन लिखने जा रहा हूं। जनरल सॉल्यूशन आपको फाइंड नहीं करना, आपको डायरेक्ट लिख देना है। बात समझ में आ रही? और इस डिफरेंशियल इक्वेशन के जो सॉल्यूशन होंगे वो अलग-अलग हो सकते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, इसका जनरल सॉल्यूशन क्या होगा, general solution of the differential equation. तो साई इक्वल टू, अच्छा एक चीज और, ये जो wave function है ये दो चीज के ऊपर डिपेंड करेगा। देखिए, क्योंकि हम वन डायमेंशन में लिख रहे हैं, किसमें लिख रहे हैं? वन डायमेंशन में। तो जो wave function होता है जब आप उसको वन डायमेंशन में लिखेंगे, मान लीजिए एक्स डायरेक्शन में है, तो दो वेरिएबल के ऊपर डिपेंड करेगा वो, एक तो एक्स के और एक टाइम के। तो यहां पर जो साई है हमारा, ये दो फंक्शन का वेरिएबल है, एक्स का और टी का। अगर मैं इस इक्वेशन को थ्री डी में लिखता तो यहां पर फिर चार वेरिएबल आते हैं, एक्स, वाई, जेड और टी। लेकिन क्योंकि हमने यहां पर वन डायमेंशन में लिखा है तो वेरिएबल दो ही आएंगे, equal to A ई की पावर, देखिए ए यहाँ पर कांस्टेंट है, ए ई की पावर में माइनस आयोटा ओमेगा, ये आयोटा है ओमेगा ब्रैकेट में t minus x upon v. This is the general solution. ये जनरल सॉल्यूशन आप चाहें तो फाइंड भी कर सकते हैं, लेकिन आपको फाइंड नहीं करना है। अच्छा, यहाँ पर कुछ स्टूडेंट को हो सकता है कि कंफ्यूजन हो गया हो। क्यों कंफ्यूजन हो गया हो? क्योंकि आप लोग डिफरेंशियल इक्वेशन क्लास ट्वेल्थ में भी आप लोगों ने पढ़ा है और सेकंड सेमेस्टर में भी आप डिफरेंशियल इक्वेशन पढ़ेंगे, लेकिन आपने जो क्लास ट्वेल्थ में डिफरेंशियल इक्वेशन पढ़ा है या आप जो सेकंड सेमेस्टर में डिफरेंशियल इक्वेशन पढ़ेंगे वो ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन होती है। यहां पर हम कौन से डिफरेंशियल इक्वेशन का यूज करना है? पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन। बात समझ में आ रही? देखिए पार्शियल का मतलब क्या होता है, ध्यान दीजिएगा, जहां पर जहां पर आपका डिपेंडेंट वेरिएबल केवल एक ही इंडिपेंडेंट वेरिएबल के ऊपर डिपेंड कर रहा है तो वहां पर आती है ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन। लेकिन अगर कहीं पर आपका डिपेंडेंट वेरिएबल दो इंडिपेंडेंट वेरिएबल के ऊपर डिपेंड कर रहा है तो वहां पर पार्शियल डेरिवेटिव होता है और वहां पर आती है पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन। सीधी सी बात है, पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन में पार्शियल डेरिवेटिव आएगा और ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन में ऑर्डिनरी डेरिवेटिव आएगा, इतना अंतर होता है। तो ये जो पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन है ये आप लोग मैथमेटिक्स फोर में जाकर के पढ़ेंगे, तो अभी तक आप लोगों ने मैथमेटिक्स फोर नहीं पढ़ा, वहां पर आप पढ़ेंगे तो वहां पर आप इसका सॉल्यूशन भी फाइंड कर सकते हैं, लेकिन अभी नहीं कर सकते। और वैसे भी फिजिक्स के अंदर आपको किसी भी डिफरेंशियल इक्वेशन का सॉल्यूशन फाइंड नहीं करना है, डायरेक्ट उसका सॉल्यूशन लिख देना है। तो आप इसके सॉल्यूशन को डायरेक्ट याद रखेंगे। अब देखिए आगे क्या करना है, यहां तक मुझे लगता है सबको समझ में आ गया होगा। ये हमारे पास डिफरेंशियल इक्वेशन है जहां से हमें स्टार्ट करना है और ये इसका सॉल्यूशन है। अब देखो क्या करेंगे, अब यहां पर हमें कुछ सब्स्टिट्यूशन करने और इस इक्वेशन को थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे, है ना। और सिंप्लीफाई इस तरीके से करेंगे कि यहां पर जो पार्टिकल है हमारा, पार्टिकल के पैरामीटर्स के अंदर आ जाए। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर सबसे पहले तो यहाँ पर मैं बात करूंगा ओमेगा की, तो यहाँ पर मुझे क्या करना है, कुछ सब्स्टिट्यूशन करने, क्या क्या करने, एक तो आप ओमेगा की जगह पुट करेंगे टू पाई न्यू, ये फॉर्मूला आप पहले से जानते हैं, एंगुलर फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला होता है टू पाई न्यू, न्यू जो है वो फ्रीक्वेंसी है। दूसरा यहां पर आप पुट करेंगे इस v को, v मतलब वेलोसिटी, और वेलोसिटी का फॉर्मूला भी आप जानते हैं न्यू इंटू लैम्डा होता है। ये दोनों सब्स्टिट्यूशन उठा के आप इस इक्वेशन में कर देंगे। तो दोनों सब्स्टिट्यूशन करने के बाद देखिए आपके पास क्या आएगा, जरा ध्यान दें इधर, बहुत ही सिंपल है, है ना। देखो ये सब्स्टिट्यूशन अगर मैं यहां पर कर दूं तो मुझे क्या मिलेगा, psi x comma t is equal to is equal to a ई की पावर में minus iota two pi nu bracket में टी ऐसी रहेगा, minus x upon v, v की जगह क्या आ जाएगा, न्यू इंटू लैम्डा, ये हमारे पास बनेगा। अब आपको क्या करना है, ये जो न्यू बाहर लिखा है इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दो, तो यहाँ तो न्यू से न्यू कट जाएगा। देखिए क्या आएगा नेक्स्ट स्टेप में, तो psi x comma t is equal to A E की पावर में, अब ये न्यू अंदर चला जाएगा, बाहर बचेगा माइनस टू पाई आयोटा। ध्यान रखना ये जो आई है ये आयोटा है, और आयोटा की वैल्यू आप जानते हैं अच्छे से, under root of minus one imaginary number होता है, आयोटा स्क्वायर माइनस वन होता है। चलिए तो यहाँ पर न्यू को मैं अंदर ले जा रहा हूं ब्रैकेट के, तो ये क्या आ जाएगा, nu into t minus x upon, और यहाँ पर न्यू से न्यू कट जाएगा, केवल बचेगा लैम्डा। फिर से हम यहाँ पर सब्स्टिट्यूशन करेंगे। अब क्या करें, देखो एक तो यहाँ पर न्यू का फॉर्मूला और लैम्डा का फॉर्मूला पुट कर देंगे। तो पुट, आप जानते हैं कि न्यू की वैल्यू क्या होती है, ई अपॉन एच होती है। न्यू क्या होता है, ई अपॉन एच, और लैम्डा क्या होता है, लैम्डा होता है एच अपॉन पी। ये आप सब पहले से जानते हैं, है ना। ये क्या है, de-Broglie वेवलेंथ है, लैम्डा एच अपॉन पी। और ई अपॉन एच कहां से आता है, प्लैंक्स लॉ ऑफ रेडिएशन से, प्लैंक्स लॉ ऑफ रेडिएशन। भाई आपको अच्छे से मालूम है कि ई इक्वल टू क्या होता है, एच न्यू होता है। तो यहां से मैंने न्यू को निकाल दिया, ई अपॉन एच, दोनों सब्स्टिट्यूशन उठा के यहां कर देंगे, तो देखिए कितना आएगा, हमारे पास आ जाएगा psi x comma t is equal to A E की पावर में minus two pi iota bracket में, अब यहां पर न्यू की जगह मुझे पुट करना है E upon H, E upon H, और टी ऐसे ही रहेगा, माइनस में एक्स। अच्छा यहां पर देखो लैम्डा की जगह जब मैं एच अपॉन पी पुट करूंगा तो पी तो ऊपर चला जाएगा, तो क्या मैं यहां पर लिख सकता हूं पी एक्स और अपॉन में एच, ये हमारे पास आ जाएगा। ये सब पावर में ध्यान रखना। अब देखो आगे, अब इसको मैं अगले स्टेप में इस एच को कॉमन ले लेते हैं बाहर, तो कितना आ जाएगा, psi x comma t is equal to A E की पावर में माइनस टू पाई, अगर मैं एच को बाहर कॉमन ले लूं तो ये टू पाई अपॉन एच आ जाएगा, और यहां पर आयोटा अंदर बचेगा E T minus P X. तो मुझे लगता है यहां तक सभी स्टूडेंट को अच्छे से समझ में आ गया होगा कि हमने क्या किया है। अब देखो अब क्या करेंगे, अब यहां पर फिर से मैं एक सब्स्टिट्यूशन और करूंगा, लेकिन सब्स्टिट्यूशन करने से पहले इसको थोड़ा सा सही करके लिख लेते हैं। Psi equal to Psi equal to A e की पावर में माइनस ए ई की पावर में, ध्यान दीजिएगा, माइनस आयोटा अपॉन, देखो क्या मैं इस टू पाई को एच के नीचे लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकते हैं। तो यहां पर एच अपॉन टू पाई आ जाएगा और ब्रैकेट में ई टी माइनस का पी एक्स आ जाएगा। बोलिए ठीक है, देखो E T minus P X two pi H के नीचे आ गया। अब यहां पर मैं एक सब्स्टिट्यूशन फिर से करूंगा। देखिए सब्स्टिट्यूशन क्या है यहां पर, एक्चुअल में यहां पर हम पुट करेंगे, पुट जो आपके पास ये एच अपॉन टू पाई है इसको एक नया कांस्टेंट पुट कर देंगे जिसको हम कहते हैं एच क्रॉस। एच लिखने के बाद यहां पर इसको थोड़ा सा क्रॉस कर देना है, तो ये हमारे पास एक नया सिंबल आ गया एच अपॉन टू पाई की जगह, इसको यहां पर सब्स्टिट्यूट करेंगे ओनली फॉर सिंप्लीफिकेशन। तो देखिए अब क्या मिलेगा यहां से हमें ना, psi equal to x comma t. अच्छा मैं यहां पर एक चीज आपको और बता दूं, Schrodinger wave equation को ड्राइव करने के कम से कम सात आठ मेथड है, है ना। अलग अलग किताबों में अलग अलग मेथड दिए हैं, सभी मेथड ठीक है, कोई मेथड गलत नहीं है। बात समझ में आ रही है? हो सकता है कि आपको कॉलेज में जो टीचर्स ने पढ़ाया हो उसने शायद कोई दूसरा मेथड कराया हो, मैं कोई दूसरा मेथड करा रहा हूँ, लेकिन कोई भी मेथड गलत नहीं है। जो मेथड आपको आसान लगे आप उससे कर सकते हैं। सभी मेथड लगभग एक ही जैसे हैं, थोड़ा बहुत अंतर है सब में, ज्यादा डिफरेंस नहीं है। बोलो बात समझ में आ रही है? क्योंकि यहाँ पर कुछ बुक्स के अंदर आप देखेंगे तो इसको दूसरे तरीके से किया गया। कैसे किया गया कि यहाँ पर जो हमारे पास ये साई है, इस साई को दो बार टी के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करने के बाद यहाँ पर पुट कर देंगे, तब भी आपके पास Schrodinger wave equation आ जाएगी। लेकिन काम तब भी उतना ही होगा, ये सारा आप, सब कुछ आपको करना ही पड़ेगा, तरीका बदल जाएगा और कुछ नहीं होगा। चलिए देखिए यहां पर अब हमारे पास क्या आ जाएगा, ए ई की पावर में माइनस आयोटा अपॉन में एच क्रॉस और ब्रैकेट में ई टी माइनस का पी एक्स, ये मेरे पास आ जाएगा, ठीक है। और इसको मैं लिख लेता हूँ इक्वेशन नंबर, कौन सी इक्वेशन होगी ये भी देख लेते हैं। हाँ, ये हमारे पास आ गई equation number two, this is the equation number two. तो मुझे लगता है यहां तक सभी स्टूडेंट को समझ में आ गया होगा। बहुत सिंपल है, कुछ नहीं किया हमने, पहले ये डिफरेंशियल इक्वेशन लिखी वन डायमेंशन में, फिर इसका सॉल्यूशन लिखा। पहले इसमें ओमेगा को हमने टू पाई न्यू से हटा दिया और वी को हमने न्यू लैम्डा से हटा दिया। उसके बाद हमने न्यू को ई अपॉन एस से हटा दिया और लैम्डा को एच अपॉन पी से हटा दिया, और उसके बाद हमने एच अपॉन टू पाई को एच क्रॉस से हटा दिया, तो हमारे पास ये आ गई। यानी कि अभी तक हमने सिर्फ कुछ सब्स्टिट्यूशन किए, बाकी कुछ नहीं किया। अब देखो अब क्या करेंगे, हमें Schrodinger wave equation लानी है, तो हम इसको दो बार डिफ्रेंशिएट करेंगे with respect to x, with respect to x. इसको दो बार डिफ्रेंशिएट करना है विद रेस्पेक्ट टू एक्स। अब देखिए क्या आएगा, ध्यान देना जरा, बहुत सिंपल सा डिफ्रेंशिएशन है और मुझे लगता है कि आप लोग डिफ्रेंशिएशन क्लास इलेवेंथ में पढ़ चुके, ट्वेल्थ में पढ़ चुके, है ना, और फर्स्ट सेमेस्टर में भी पढ़ेंगे, सेकंड में भी पढ़ेंगे। तो ये बहुत सिंपल सा है। डिफरेंशिएशन देखिए कैसे करेंगे। Now differentiate with respect to x, पहले मैं इसको x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करूंगा, तो differentiate with respect to x, ध्यान दीजिएगा जरा, कितना आएगा, del psi upon del x. अब देखो यहां पर मैंने इसको डिफरेंशिएट किया तो मैं यहां पर डेल्टा क्यों लिख रहा हूं, d psi upon d x नहीं लिख रहा हूं, मैं ऐसे नहीं लिख रहा हूं। बात समझ में आ रही क्यों नहीं लिख रहा हूं? क्योंकि यहां पर साई दो वेरिएबल का फंक्शन है, एक्स का और टी का, तो पार्शियल डेरिवेटिव होगा। कैसा होगा? Partial derivative. कभी भी अगर कोई फंक्शन दो वेरिएबल का है तो आप उसका ऑर्डिनरी डेरिवेटिव नहीं कर सकते, आपको उसका पार्शियल डेरिवेटिव करना पड़ेगा। तो यहां पर मैंने x के रेस्पेक्ट में कर रहा हूं इसलिए इसका पार्शियल होगा, इज इक्वल टू ए, तो यहां पर कांस्टेंट है ए। अब ये e की पावर है, अब देखो आप अच्छे से जानते हैं कि e की पावर में कुछ भी हो उसका डिफरेंशिएशन वही होता है। जैसे e की पावर x है तो e की पावर x का डिफरेंशिएशन e की पावर x ही होगा। सिमिलरली यहां पर ये पूरा का पूरा अभी किसका काम कर रहा है, x का काम कर रहा है, तो e की पावर x का डिफरेंशिएशन e की पावर x ही होता है। तो यहां पर e की पावर में iota upon h cross E T minus P x आ जाएगा। बोलो बात समझ में आ गई। लेकिन हमें चेन रूल भी लगाना है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर यहाँ पर मान लीजिए e की पावर में टू एक्स है और आपको इसका डिफरेंशिएशन करना हो तो आप जानते हैं e की पावर टू एक्स आएगा, लेकिन फिर आप टू एक्स का करेंगे और टू एक्स का टू आएगा तो आप उसको मल्टीप्लाई में लिखते हैं। सिमिलरली यहां पर आप इसका डिफरेंशिएशन करेंगे और मल्टीप्लाई में लिखेंगे। अब जरा ध्यान दो, देखो आयोटा और एच तो कांस्टेंट हो गया क्योंकि हम एक्स के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं, ईटी भी कांस्टेंट हो गया क्योंकि हम एच के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं, तो क्या आएगा देखो बाहर minus iota upon h cross तो ऐसे ही रहेगा क्योंकि हम एक्स के रेस्पेक्ट में रहे, ईटी कांस्टेंट है इसका जीरो हो जाएगा, माइनस पी एक्स का माइनस पी हो जाएगा, और जब आप इसको अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और ये आपका आ जाएगा iota upon h cross P. तो मुझे लगता है सभी स्टूडेंट को अच्छे से समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहां पर अगर मुझे इसका अभी एक बार और डिफरेंशिएट करना ना, again differentiate with respect to x, again differentiate with respect to x. अब यहां पर जरा ध्यान देंगे, अगर आप एक बार और इसको डिफरेंशिएट कर देते हैं विद रेस्पेक्ट टू एक्स तो क्या होगा, तो del two psi upon del x square is equal to A E की पावर में, देखो अब जरा ध्यान देना, ये जो क्वांटिटी है ये तो कांस्टेंट है, ए भी कांस्टेंट है, तो ये तो पूरा का पूरा कांस्टेंट है, बाहर आ जाएगा। क्या आ जाएगा, बाहर आ जाएगा। तो मैं इसको पहले ई से पहले लिख देता हूं, ए।
ये भी कांस्टेंट है, तो ए आयोटा पी अपॉन में एच क्रॉस, ये तो बाहर आ गया, और ई की पावर में minus iota upon H cross E T minus क्या पी एक्स। अब देखो जरा, ये तो कांस्टेंट था बाहर था, इसका डिफरेंशिएशन हम कर चुके, फिर से चेन रूल लगाएंगे, इसका भी करेंगे तो फिर से यही क्वांटिटी आ जाएगी वापस। तो iota upon H cross P, और देखो ये दो बार आ चुका है तो दोनों बार, अच्छा इसको थोड़ा नीचे लिखता हूं मैं, ये मल्टीप्लाई में है, ध्यान देना, iota upon H cross P. अब ये क्वांटिटी दो बार आ चुकी है तो दोनों बार मल्टीप्लाई हो जाएगी, स्क्वायर बनेगा इसका। तो देखिए आगे क्या आएगा हमारे पास, ध्यान दीजिएगा जरा, बहुत सिंपल है। अब मैं इन दोनों क्वांटिटी को मल्टीप्लाई कर देता हूं। देखो आयोटा से आयोटा मल्टीप्लाई होगा तो आयोटा स्क्वायर बनेगा, और आयोटा स्क्वायर आप जानते हैं आयोटा स्क्वायर की वैल्यू होती है माइनस वन। तो यहां पर मैं लिख रहा हूं कितना आएगा, del two psi, del two psi upon del x square is equal to, देखो ए तो ऐसे ही रहेगा, आयोटा का मल्टीप्लाई आयोटा में होगा तो आयोटा स्क्वायर बनेगा जो कि माइनस होता है, कितना होता है माइनस, तो माइनस साइन पहले लिख देता हूं, तो माइनस ए, अच्छा पी का मल्टीप्लाई पी में होगा तो पी स्क्वायर, और एच क्रॉस का एच क्रॉस में होगा तो एच स्क्वायर, एच क्रॉस का स्क्वायर, तो ये P square upon H cross का स्क्वायर। तो मुझे लगता है यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी। एच क्रॉस का एच क्रॉस में मल्टीप्लाई हो गया, पी का मल्टीप्लाई पी में हो गया, आई का मल्टीप्लाई आई में हो गया, आयोटा, आयोटा स्क्वायर कितना होता है माइनस वन होता है। और क्या बचा, और ये ई की पावर में बचा, तो ई की पावर में माइनस, ई की पावर में माइनस आयोटा अपॉन में एच क्रॉस, आयोटा अपॉन में h cross E T minus का पी एक्स, ये बच गया हमारे। अब अगर आप यहां पर ध्यान देंगे, है ना, अगर आप यहां पर ध्यान देंगे इक्वेशन नंबर टू से अगर आप इसको कंपेयर करेंगे, है ना, इक्वेशन नंबर टू से अगर आप इसको कंपेयर करें तो मुझे लगता है आपको यहाँ से साफ साफ दिखाई दे रहा है। चलिए इसको थोड़ा सा पहले सही करके लिख लेता हूँ। इसको हम ऐसे लिख लेते हैं, del two psi upon del x square minus P square upon में h cross square A E की पावर में minus iota upon H cross E T minus का पी एक्स। अब यहां पर जरा ध्यान से देखो, ये जो क्वांटिटी है, ये क्वांटिटी क्या है फ्रॉम इक्वेशन नंबर टू, इस क्वांटिटी की जगह क्या मैं साई लिख सकता हूँ? बिल्कुल लिख सकते हैं। तो हम इसकी जगह साई लिख देंगे। तो देखिए आपके पास क्या आ जाएगा, del two psi upon del x square is equal to minus P square psi upon H cross square. तो मुझे लगता है यहां तक सभी स्टूडेंट को बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया हो। This is the equation number three. इसको हमने क्या कह दिया, इक्वेशन नंबर थ्री।
तो यहाँ तक सभी स्टूडेंट को समझ में आ गया। चलिए अब आगे देखिए, हमें क्या करना है, Time-dependent इक्वेशन को यहाँ पर लेकर के आना, यानी कि हमें टाइम भी चाहिए। तो यहाँ पर एक चीज समझिए आप, अगर ये टाइम इंडिपेंडेंट इक्वेशन होती, अगर टाइम इंडिपेंडेंट इक्वेशन होती तो हमें टी को नहीं लाना पड़ता। तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूं कि Time-dependent और टाइम इंडिपेंडेंट जो दो इक्वेशन हमें ड्राइव करनी है, उन दोनों में इतना पार्ट सेम है, इसके बाद बदलेगा, इससे पहले तक सब कुछ सेम रहेगा। बात समझ में आ गई? इसका मतलब ये हुआ कि इसका अगला जो डेरिवेशन है उस डेरिवेशन के अंदर भी इतना काम तो हमें एज इट इज करना ही करना है। तो मुझे लगता है आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी। हाँ, इसके आगे का पार्ट बदलेगा। देखिए अब इसके आगे क्या करेंगे, मैंने इस इक्वेशन को दो बार डिफ्रेंशिएट में कर चुका हूं एक्स के रेस्पेक्ट में, तो मुझे ये मिल गया। अब मैं इसी इक्वेशन को एक बार और डिफ्रेंशिएट करूंगा, एक बार और डिफ्रेंशिएट करूंगा, किसके रेस्पेक्ट में करूंगा, टी के रेस्पेक्ट में करूंगा। लेकिन इसको डिफ्रेंशिएट करने से पहले मैं यहाँ पर एक काम और कर लेता हूं। इसको डिफ्रेंशिएट करने से पहले मैं यहाँ पर पी स्क्वायर की वैल्यू निकाल लेता हूं। देखो कितनी आएगी, पी स्क्वायर। तो यहाँ से अगर मैं पी स्क्वायर को फाइंड करता हूं तो ये एच क्रॉस उधर चला जाएगा, मल्टीप्लाई हो गए, एच क्रॉस का स्क्वायर है ना। ध्यान दीजिएगा, मुझे पी स्क्वायर निकालना है तो ये ऊपर जाएगा, ये नीचे आएगा, तो माइनस का माइनस का एच क्रॉस स्क्वायर अपॉन में शाई है ना, ये नीचे आ जाएगा, ये ऊपर चला जाएगा, और डेल टू शाई अपॉन में डेल एक्स स्क्वायर। इसको मैं लिख देता हूं equation number three, this is the equation number. तो मैं यहां से पी स्क्वायर को फाइंड कर चुका। अब जरा आगे देखो ध्यान, है ना, यहां पर मैं लिख देता हूं ये कहां से आया, नहीं तो आप बाद में भूल जाएंगे। From equation number two, from equation number two, equation number two से हमने इसके प्लेस पर क्या पुट कर दिया, साई पुट कर दिया। अब यहां पर जरा ध्यान देना, मुझे इस इक्वेशन को फिर से डिफरेंशिएट करना है टी के रेस्पेक्ट में। Now again differentiate equation number two, again differentiate, या इसको अगेन नहीं लिखते क्योंकि कंफ्यूजन हो जाएगा फिर। Differentiate equation two with respect to t, t के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करना है इस बार, है ना। चलिए अब मैं अगर इसको टी के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करता हूं तो देखिए क्या आएगा, del psi upon del t, del psi upon del t is equal to, अब यहां पर जरा ध्यान देना, इसको डिफरेंशिएट कर, करना मुझे टी के रेस्पेक्ट में, तो ए तो कांस्टेंट ही है, तो ए का ए रहेगा और ये ई की पावर में जो भी लिखा है इसका भी यही रहेगा। तो पहले तो मैं पूरा एज इट इज लिख देता हूं, ए ई की पावर में माइनस iota upon h cross E T minus का पी एक्स। देखो यही था, सेम लिख दिया मैंने। देखो ए का ए होगा, एक ए बाहर है, कांस्टेंट है, ई की पावर का ई की पावर में ही आएगा। अब ये जो पावर लगी हुई है, मुझे इसका डिफरेंशिएशन करना है टी के रेस्पेक्ट में, इसका डिफरेंशिएशन करना है टी के रेस्पेक्ट में, क्योंकि मुझे लगाना है चेन रूल। तो ध्यान दीजिएगा क्या आएगा इसका डिफरेंशिएशन। देखो टी के रेस्पेक्ट में करना है इस बार, तो ये तो माइनस आई अपॉन एच तो ऐसे ही रहेगा, तो माइनस का आयोटा अपॉन एच क्रॉस तो ऐसे ही आ गया। और देखो जरा ई टी का ई हो जाएगा टी के रेस्पेक्ट में और इसका जीरो हो जाएगा, तो ये फैक्टर आएगा बाहर। बोलो बात समझ में आ गई। और इस बार एक ही बार डिफ्रेंशिएट करना है और मुझे यहाँ से ई को निकालना है। देखिए मैंने यहाँ से किसको निकाला, पी को निकाला। अब मैं निकालूंगा ई को। पी क्या है, P is the momentum of particle, और ई क्या है, E is the total energy of the particle. तो अब यहाँ पर देखिए मुझे यहाँ पर ई को फाइंड आउट करना है, तो ई कितना आएगा वो हम यहाँ से निकालेंगे। तो del psi upon del T is equal to A, और इसकी जगह पर मैं क्या लिख सकता हूं, ध्यान दो, ये तो फिर से आपको वही लिखना है साई। इसके प्लेस पर क्या लिख सकते हैं, इसके प्लेस पर from equation number two, equation number two का यूज करके आप लिख सकते हैं साई। और इधर कितना बच गया, माइनस आयोटा अपॉन में एच क्रॉस ई। अब मुझे यहां से ई को फाइंड करना है, ई को फाइंड करना है। ये कहां से आया, from equation two, from equation number two. अब देखिए जरा, चलिए ई को फाइंड करते हैं। तो देखिए यहां से ई कितना आएगा, ई सीधी सी बात है, ई को अगर आप निकाल रहे हैं तो माइनस साइन है, एच क्रॉस ऊपर जाएगा, है ना, एच क्रॉस ऊपर जाएगा, और नीचे क्या क्या आएगा, नीचे आपके पास एक तो ए आएगा और एक साई आएगा, क्योंकि हम ई निकाल रहे हैं तो ई निकालेंगे तो ए नीचे जाएगा, साई नीचे जाएगा, एच क्रॉस ऊपर आएगा, माइनस साइन और del psi upon del T. अच्छा ए कहाँ से, ए तो इसके साथ, ओ यहाँ पर थोड़ा सा ए नहीं आएगा। देखो क्यों नहीं आएगा, ए इसलिए नहीं आएगा क्योंकि ए जो पार्ट है वो एक्चुअल में इसके साथ ही इंक्लूडेड है। ध्यान दीजिएगा, ये तो हमारा ई और ये ए, ये यहां पर छूट गया, ये पूरे की जगह पर साई आएगा ना, तो is equal to, is equal to, हाँ तो कितना आ गया, ए नहीं आएगा, इसकी जगह पूरे की जगह साई आएगा और ये आ जाएगा, ठीक है। अब देखो यहां से ई निकाल रहा हूं मैं, तो यहां पर क्या होगा, एच क्रॉस ऊपर जाएगा, साई नीचे आएगा, है ना, और आयोटा भी नीचे आएगा, और यहां पर रहेगा माइनस साइन, ये हमारे पास आएगा। बोलो बात समझ में आ गई। देखो ये ऊपर चला गया और del psi upon del t आएगा। क्लियर है? इसको थोड़ा सा और आप सही करके लिख सकते हैं ऐसे। देखो ये नीचे आयोटा है, अगर मैं ऊपर भी और नीचे भी आयोटा से मल्टीप्लाई कर दूं तो क्या आएगा, देखो h cross upon iota upon में psi del psi upon del t, ये आ जाएगा। इसको मैं लिख लेता हूं इक्वेशन नंबर थ्री के बाद अब हमारे पास आ गई। अब देखिए कुछ स्टूडेंट को हो सकता है समझ में ना आया हो तो मैं बता देता हूं। देखो ये नीचे आयोटा लिखा था, मतलब आप ऐसा समझिए नीचे वन अपॉन आयोटा है, मैंने इसको आयोटा से मल्टीप्लाई भी कर दिया, आयोटा से डिवाइड भी कर दिया, तो ये क्या बनेगा, ऊपर बनेगा आयोटा, नीचे बनेगा आयोटा का स्क्वायर। आयोटा स्क्वायर कितना होता है, माइनस वन, यानी कि माइनस वन का मतलब है, इसको मैं लिख सकता हूं आयोटा अपॉन माइनस वन, यानी कि माइनस का आयोटा। तो वन अपॉन आयोटा की जगह पर आप माइनस का आयोटा लिख सकते हैं और माइनस माइनस हो जाएगा प्लस आयोटा पहुंच जाएगा ऊपर। चलिए तो हमारे पास ई आ गया, हमारे पास पी आ गया, पी स्क्वायर आ गया। अब देखो क्या करना है, इसके बाद नेक्स्ट स्टेप आपका क्या होगा ना, apply, apply conservation of energy, conservation of energy. देखिए जो Particle है जो कि स्पेस में है, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, तो हमारा जो Particle है जो कि स्पेस में कहीं पर भी हो सकता है, तो उसकी जो एनर्जी होगी वो तो कंजर्व रहेगी ना, एनर्जी क्या रहेगी, कांस्टेंट रहेगी। तो यहाँ पर अगर हम कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी का प्रिंसिपल लगा दें तो मुझे लगता है ये सभी स्टूडेंट को अच्छे से याद होगा कि what is the conservation of energy. और यहाँ पर कौन सा कंजर्वेशन निकालने लगाना हमें, conservation of mechanical energy. Mechanical energy आप लोग बहुत छोटी क्लास से पढ़ते आ रहे हैं। मैकेनिकल एनर्जी क्या होती है, मैकेनिकल एनर्जी होती है हमारे पास mechanical energy equal to kinetic energy plus potential energy. ये हमारे पास मैकेनिकल एनर्जी का फार्मूला होता है। इसका मतलब काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी को अगर आप ऐड कर दें तो आपको जो एनर्जी मिलती है वो कौन सी एनर्जी होती है, मैकेनिकल एनर्जी। और हमें यही यहाँ पर अप्लाई करना है, apply the conservation of energy, मतलब हमारी जो एनर्जी है वो कंजर्व रहेगी। Sum of kinetic energy plus potential energy is always equal to mechanical energy. तो मुझे इसी प्रिंसिपल का यहाँ पर यूज करना है और यहाँ पर हम मैकेनिकल एनर्जी को रिप्रेजेंट करेंगे कैपिटल ई से और kinetic energy plus potential energy. अब जरा ध्यान दें, तो ई तो टोटल एनर्जी, देखिए मैकेनिकल एनर्जी को हम टोटल एनर्जी भी कहते हैं, तो आप इसको कह सकते हैं it is a mechanical energy और total energy of the particle. Kinetic energy, kinetic energy का फॉर्मूला आप अच्छे से जानते हैं, P square upon two M. अब कुछ स्टूडेंट हो सकता है सोच रहे हो सर ये फॉर्मूला तो नहीं होता काइनेटिक एनर्जी का, ये फॉर्मूला होता है। हाँ बिल्कुल यही होता है, लेकिन ये भी होता है, मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कैसे आता है। अगर आप इस इक्वेशन को m से डिवाइड और m से मल्टीप्लाई कर दें तो ये वन अपॉन टू एम और m square into v square हो जाएगा, और ये m square into v square ये तो पी स्क्वायर होता है, क्योंकि एम वी क्या होता है, मोमेंटम, पी, पी का स्क्वायर बनेगा, तो यहाँ पर p square upon two m आएगा।
plus potential energy. वैसे पोटेंशियल एनर्जी को जनरली हम यू से रिप्रेजेंट करते हैं, लेकिन यहाँ से हम इसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं कैपिटल वी से। तो this is the potential energy, this is kinetic energy and this is the total energy of the particle या mechanical energy of the particle. अब देखो यहाँ से बस हमारे पास अब Schrodinger wave equation आ जाएगी। यही Schrodinger wave equation है, बस आपको क्या करना है, इसमें P की जगह, P स्क्वायर की जगह ये वैल्यू पुट करनी है और E की जगह पर इस वैल्यू को पुट करना और आपका आंसर आ जाएगा। तो चलिए सब्स्टिट्यूट कर देते हैं। तो E की जगह पर तो पहले मैं इसी को पुट कर देता हूं, क्या है E, H cross, तो यहां पर पहले मैं लिख देता हूं put P square and E in equation number, इसको कौन सा इक्वेशन नंबर डालें हम, इक्वेशन नंबर फाइव। तो आप इक्वेशन नंबर फाइव में पी स्क्वायर और ई को पुट कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो चलिए सब्स्टिट्यूट करते हैं, पहले ई को पुट कर देता हूं, एच क्रॉस आयोटा अपॉन में शाई डेल साई अपॉन में del T is equal to, अब यहां पर मुझे पुट करना है पी स्क्वायर, पी कितना है ये रहा, माइनस का H cross square upon psi minus का H cross square upon psi del two psi upon del x square, यही था बिल्कुल, और प्लस में वी। अब आपको क्या करना है, बस आपको इतना काम करना है यहाँ पर, बस आपको केवल इतना काम करना है कि इस पार्ट को इधर लिखना है और इस पार्ट को इधर लिखना है, और यही आपकी क्या होगी, फाइनल इक्वेशन होगी। तो चलिए मैं लिखता हूं, देखिए जरा। दूसरा हम और थोड़ा सा इसको क्या कर सकते हैं, देखो इसमें साई है तो मैं एक काम करता हूं, divide divide both side by psi, दोनों तरफ साई से डिवाइड कर देंगे, देखो क्या आ जाएगा। अगर आप दोनों तरफ साई से डिवाइड करेंगे तो यहां से साई से साई कट जाएगा, तो ये कितना आएगा आपके पास, iota h cross del psi upon del t is equal to minus minus h cross का स्क्वायर, और यहाँ पर साई नहीं आएगा, खत्म हो जाएगा, डेल टू साई अपॉन, अच्छा यहाँ पर एक चीज और, टू एम भी तो था यहाँ पर, यहाँ पर टू एम था, तो यहाँ पर आपका h square upon two m आएगा, और है ना h square upon two m, psi से साई कट जाएगा, del two psi upon del x square plus. अब अच्छा एक मिनट आप, अच्छा यहाँ पर मैंने डिवाइड लिख दिया, सॉरी, यहाँ पर मल्टीप्लाई लिखना है, हम मल्टीप्लाई करेंगे तभी तो कैंसिल आउट होगा, मल्टीप्लाई Multiply both side. भाई साई से जब आप मल्टीप्लाई करेंगे साई से साई कटेगा क्योंकि हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं, यहाँ भी कटेगा, यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये आपके पास आ जाएगा वी साई। ठीक है, अब आपको क्या करना है, इस पार्ट को उठा के लेफ्ट में लिख दो, इसको राइट में लिख दो, and this is the final Schrodinger wave equation in one dimension. Schrodinger wave equation in one dimension. तो मुझे लगता है अब आपको यहां से सब समझ में आ गया होगा। देखिए तो इस पार्ट को मैं इधर लिखूंगा तो minus h cross square upon two m minus h cross square upon two m del two psi upon del x square, del two psi upon del x square plus v v psi is equal to I h cross iota h cross del psi upon del. This is the final Schrodinger wave equation in one dimension. Schrodinger wave equation in one dimension. तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं this is the Schrodinger wave equation in one dimension, है ना। तो ये कैसी है, Time-dependent है। देखो आप देख सकते हैं this is the time dependent. तो this is the required equation. ये क्या है, this is the required equation. अब यहां पर जरा ध्यान दीजिए, ये जो हमारे पास इक्वेशन आई है Schrodinger wave equation in one dimension, इसको हम थ्री डी में भी लिख सकते हैं। देखो कैसे, in three dimension, in three dimension. अगर आपको Schrodinger wave equation को थ्री डायमेंशन में ड्राइव करने के लिए आ जाए या थ्री डायमेंशन में अगर आपको लिखना है तो कैसे लिखेंगे, कुछ नहीं करना आपको, यहां पर केवल एक्स स्क्वायर आ रहा है ना, del two psi upon del x square, इसमें वाई स्क्वायर जेड स्क्वायर भी आ जाएगा। देखो कैसे लिखेंगे, कैसे, ध्यान दीजिएगा, minus h cross square upon two m, इसको तो बाहर ही रखो, ब्रैकेट के अंदर del two psi upon del x square plus del two psi upon del y square plus del two psi upon del z square bracket close and plus v psi, v v psi is equal to में जीरो, सॉरी जीरो कहाँ से, इज इक्वल टू में ये जो आपके पास लिखा है iota h cross del psi upon del t.
तो मुझे लगता है ये आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से मैंने इसको लिखा। अब देखो इसको आप शॉर्ट में भी लिख सकते हैं। कैसे लिखेंगे शॉर्ट में, ध्यान दीजिएगा। इसको आप ऐसा भी लिख सकते हैं, h cross square upon two m, है ना, h cross square upon two m. ये जो क्वांटिटी लिखी है इसको हम डेल्टा से या नेबला से रिप्रेजेंट करते हैं। आप लोग अगर मैथमेटिक्स वन में यूनिट नंबर फाइव में आप लोगों ने पढ़ा होगा या आप लोग पढ़ेंगे, है ना, यूनिट नंबर फाइव में, तो वहां पर ये जो हमारे पास तीनों क्वांटिटी का सम होता है इसको हम डेल्टा से या नेबला ऑपरेटर से रिप्रेजेंट करते हैं। इसकी जगह पर मैं लिख सकता हूं डेल स्क्वायर इसके प्लेस पर। मेरी बात को ध्यान से समझिए, इसके प्लेस पर मैं लिख सकता हूं डेल स्क्वायर। कैसे, देखो ऐसे डेल स्क्वायर और साई, मतलब यहां पर साई तो आएगा लेकिन del upon del, del two upon del x square, del two upon del y square, del two upon del z square की जगह डेल स्क्वायर लिख सकते हैं। इसको हम नेबला ऑपरेटर बोलते हैं। प्लस ये आप लोग मैथमेटिक्स में पढ़ेंगे या आप लोग पढ़ चुके होंगे, v psi is equal to iota iota h cross del psi upon del t, ये आपके पास आ जाएगा। क्लियर है? तो ये हमारी क्या हो गई, Schrodinger wave equation in three dimension. This is the Schrodinger wave equation in three dimension. अब यहाँ पर दो तीन छोटी छोटी इंपॉर्टेंट चीजें और हैं, उनको और देख लेते हैं। देखिए जरा, तो ये हमारे पास Schrodinger wave इक्वेशन आ गई थ्री डी में। यहाँ पर, यहाँ पर अगर आप चाहें तो इन दोनों में से साई को कॉमन लेके बाहर लिख सकते हैं। तो इस इक्वेशन को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, minus h square upon two m del square del square, है ना, प्लस we, और ब्रैकेट के बाहर मैं लिख देता हूं यहां पर प्लस we, और ब्रैकेट के बाहर आ जाएगा psi is equal to iota h cross del upon del t, और यहां पर बाहर आ जाएगा साई। इस इक्वेशन को हम ऐसे भी लिख सकते हैं। ऐसे क्यों लिखा मैं बताता हूं। ऐसा मैंने इसलिए लिखा क्योंकि यहां पर ध्यान दीजिएगा, यहां पर जो ये वाली क्वांटिटी है, देखिए वेयर, वेयर यहां पर जो ये वाली क्वांटिटी है जो मैं अभी लिखने जा रहा हूं, माइनस का h square upon two m del square plus v, इस क्वांटिटी को कहा जाता है हैमिल्टोनियन ऑपरेटर। हैमिल्टोनियन, कई बार स्टूडेंट पूछते हैं सर हैमिल्टोनियन ऑपरेटर क्या होता है, तो हैमिल्टोनियन ऑपरेटर कुछ नहीं है, केवल यहाँ पर Schrodinger wave इक्वेशन में जो ये वाली क्वांटिटी होती है इसको कहते हैं हैमिल्टोनियन ऑपरेटर। और यहाँ पर ये वाली जो क्वांटिटी है जिसको मैंने दूसरे ब्रैकेट में लिखा है iota, iota h cross Del upon del t, ये जो क्वांटिटी है, है ना, इसको कहा जाता है एनर्जी ऑपरेटर, एनर्जी ऑपरेटर। तो मुझे लगता है ये सारी चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। वैसे अगर आपको यूनिवर्सिटी एग्जाम में ये डेरिवेशन जब पूछा जाएगा तो अगर आप यहाँ तक भी कर देंगे तो सफिशिएंट है, ज्यादा अच्छा रहेगा अगर आप यहाँ तक कर दें। ये आपको नहीं लिखना है, ये पूछा जाए तभी लिखना है कि हैमिल्टोनियन ऑपरेटर क्या होता है, तब तो आप लिखेंगे, नहीं तो जरूरत नहीं है, आपको डेरिवेशन यहीं तक करना है। और मुझे लगता है यहाँ तक आपको डेरिवेशन अच्छे से समझ में आ चुका होगा। क्लियर है? चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। तो पहला डेरिवेशन हमारा कंप्लीट हुआ, अब हम चलते हैं सेकंड डेरिवेशन की तरफ, that is time independent Schrodinger wave equation. और जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं, स्टार्टिंग का 70% पार्ट तो सेम है, देखो बिल्कुल वही है। The differential equation of a wave motion of a particle in one dimension can be written as, बिल्कुल सब कुछ वही है। अच्छा, यहाँ पर इस इक्वेशन को दो तरीके से ड्राइव किया जाता है। आप इसको time dependent Schrodinger wave equation जो हमने ड्राइव की है उसकी हेल्प से भी कर सकते हैं, अगर आप करना चाहें। कैसे करेंगे वो भी मैं आपको बता दूंगा। फिलहाल मैं आपको प्रॉपर तरीके से करा रहा हूं कि time independent Schrodinger wave equation को हम प्रॉपर तरीके से कैसे ड्राइव करेंगे। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, देखिए सबसे पहले आप इसको लिखेंगे, बिल्कुल सेम है। फिर आप इसका जनरल सॉल्यूशन लिखेंगे, अगेन वही आपको ओमेगा की जगह टू पाई न्यू, वी की जगह न्यू we, देखो सब कुछ सेम है, पिछली डेरिवेशन का रिवीजन हो जाएगा आपका यहाँ पर। तो हमने यहाँ पर ओमेगा को और वी को पुट कर दिया, तो पुट करने के बाद ये आ गया, फिर इस न्यू को अंदर मल्टीप्लाई कर दिया, मल्टीप्लाई करने के बाद आपके पास ये आया। उसके बाद यहाँ पर न्यू की जगह ई अपॉन एच और लैम्डा की जगह एच अपॉन पी पुट करेंगे। ये de-Broglie वेवलेंथ है, ये प्लैंक्स, प्लैंक्स लॉ है, है ना। उसके बाद ये दोनों सब्स्टिट्यूशन यहाँ पर हो चुके हैं। एच को कॉमन ले लेंगे, एच को कॉमन लेने के बाद यहाँ पर एच अपॉन टू पाई बनाएंगे और ये एच अपॉन टू पाई की जगह पर आप एच क्रॉस पुट कर देंगे, है ना। उसके बाद आपके पास ये इक्वेशन नंबर टू आ जाएगी। उसके बाद आप क्या करेंगे, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे दो बार एक्स के रेस्पेक्ट में। तो आप पहली बार जब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये आएगा, फिर से करेंगे तो ये आ जाएगा, डिफ्रेंशिएशन आपको आता ही है। और उसके बाद इस क्वांटिटी की जगह पर आप इक्वेशन नंबर टू से पुट कर देंगे साई, तो आपके पास this is the equation number three. अब देखिए इतना काम तो आपने लास्ट डेरिवेशन में भी किया था। लास्ट डेरिवेशन में आपने इसके बाद क्या किया था, इसके बाद आपने इक्वेशन नंबर टू को टी के रेस्पेक्ट में भी किया था, लेकिन यहां पर नहीं करना है, यहां पर आपको नहीं करना है। क्यों नहीं करना यहाँ पर, वो मैं आपको बताता हूं। यहाँ पर आपको इसलिए नहीं करना है क्योंकि हमें यहाँ पर टी को लेकर के, वहां पर तो हमें Time-dependent बनाना था, टी को लाना था, यहाँ पर हमें टी को नहीं लाना है, हमें Time-independent बनाना है। तो Time-independent के लिए आपको इसको एक बार और डिफ्रेंशिएट नहीं करना पड़ेगा टी के रेस्पेक्ट, बस दो बार आपको एक्स के रेस्पेक्ट में करना है, दैट्स ऑल। और उसके बाद आपको कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी लगाना है जैसे आपने वहां पर लगाया था। तो लगाते हैं यहाँ पर conservation principle, apply principle of conservation of energy. अब देखिए यहां से बदलेगा सिचुएशन। तो हमारा पहले तो प्रिंसिपल तो सेम ही है, ये भी हमने वहां पर अप्लाई किया था।
ई, ई क्या है? Total energy of the particle, potential energy plus kinetic energy, है ना। और आप जानते हैं अच्छे से पोटेंशियल, ये क्या लिखा मैं, अच्छा पोटेंशियल, काइनेटिक एनर्जी को पहले लिख लेता हूं, kinetic energy plus potential energy. Kinetic energy का फॉर्मूला अभी बता चुका हूं आपको, P square upon two M होता है, प्लस पोटेंशियल एनर्जी की जगह हम कैपिटल वी लिखेंगे। अब देखो क्या करना है, मुझे यहाँ से पी स्क्वायर की वैल्यू फाइंड करनी है, तो पी स्क्वायर चाहे तो आप इसको नीचे आ जाएगा साई स्क्वायर, और फिर हमें क्या करना है यहाँ पर, हाँ देखो मैंने यहाँ पर पी स्क्वायर साई लिख रखा है। हम एक काम करते हैं, इस इक्वेशन को दोनों तरफ साई से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो हम पी स्क्वायर साई की जगह ये पुट कर सकते हैं, या आप ऐसा कर सकते हैं यहाँ से पी स्क्वायर निकालो तो ये साई नीचे चला जाएगा, कहाँ चला जाएगा, नीचे चला जाएगा, और यहाँ पर उसको आप पुट कर सकते हैं। चलिए मैं नीचे ले जाके लिख देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से हम निकाल लेते हैं पी स्क्वायर, और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास पी स्क्वायर साई, तो साई नीचे चला जाएगा। बोलो बात समझ में आ रही है? साई कहाँ चला जाएगा, नीचे। और अब मुझे क्या करना है, इस पी स्क्वायर को यहाँ पर ला करके पुट कर देना है। तो आगे मैं क्या लिखूंगा, put P square in above equation, in above equation. अब जरा ध्यान दें, पी स्क्वायर को पुट करने पर हमें क्या मिल जाएगा, देखिए यहां पर हमें मिलेगा E equal to, E is equal to P square upon two M है, तो इस पी स्क्वायर की वैल्यू को पूरा यहाँ पर पुट कर रहा हूँ, टू एम भी नीचे आएगा, तो माइनस का H cross square upon two M और नीचे साई भी है, है ना। देखो H cross square two M psi minus और del two psi upon del x square आ जाएगा, del two psi upon del x square आ जाएगा, प्लस में वी आ जाएगा। अब एक काम करते हैं, ये जो साई है इसको एलसीएम ले लेते हैं और एलसीएम लेके इसको इधर ले आते हैं। देखो ये कितना बनेगा, E psi is equal to minus का H cross square upon two M del two psi upon del x square plus V into psi. बोलो बात समझ में आ रही है? ये आ जाए। अब क्या करें, इसको सबको लेफ्ट में ले आते हैं उठा के। देखो ई साई और वी साई को एक साथ कर लेते हैं और इसको भी लेफ्ट में ले आते हैं, तो ये इधर आएगा तो प्लस में आएगा, तो क्या बनेगा, एच क्रॉस स्क्वायर अपॉन में two M del two psi upon del x square plus, इसको मैं इधर लाता हूं तो ये बनेगा E minus V.
और psi equal to zero. And this is the Schrodinger time independent wave equation in one dimension. अच्छा, इसको थोड़ा सा आप चेंज करके लिख सकते हैं, कैसे, जरा ध्यान दो। अगर मैं इस इक्वेशन को h क्रॉस स्क्वायर से डिवाइड कर दूं और टू एम से मल्टीप्लाई कर दूं, तो देखो इस इक्वेशन को आप ऐसे भी लिख सकते हैं, del two psi upon del x square plus two m upon h cross square E minus V psi equal to zero. तो ये इसके Schrodinger time independent wave equation की फाइनल फॉर्म है। मुझे लगता है यहां से यहां हमने कैसे लिखा वो आपको समझ में आ गया होगा। देखो चाहे तो आप इस टू एम को यहाँ पर एलसीएम भी ले लेंगे तो यही आएगा, बात समझ में आ रही है। या आप ऐसा सोचें कि मैंने इस पूरी इक्वेशन को एच क्रॉस स्क्वायर से डिवाइड कर दिया तो यहाँ से एच स्क्वायर स्क्वायर कट जाएगा, यहाँ नीचे आ जाएगा, और टू एम से मल्टीप्लाई कर दिया तो यहाँ से तो टू एम टू एम कट जाएगा और यहाँ पर टू एम आ जाएगा। ये फाइनल इक्वेशन हमारे पास यहाँ पर आपको मिल जाएगी और ये इक्वेशन आपको मिलेगी वन डी में। और इसको अगर मुझे लिखना हो थ्री डी में तो कैसे लिखूंगा, देखिए। तो this is the required equation, required Schrodinger wave equation in one dimension, है ना। ये हमारी क्या है, required Schrodinger wave equation in one dimension. तो मुझे लगता है ये बात सबको समझ में आ गई होगी। अब मुझे इसको थ्री डी में लिखना है तो थ्री डी में कैसे लिखेंगे, देखो यहाँ पर एक्स है, वाई और जेड दोनों आ जाएंगे, तीनों आ जाएंगे मतलब, तो इन थ्री डी। अब देखिए जरा थ्री डी में कैसे लिखेंगे, इन थ्री डायमेंशन। देखिए थ्री डायमेंशन में अगर आपको इसको लिखना हो तो कैसे लिखा जाएगा, del two psi upon del x square plus del two psi upon del y square plus del two psi upon del z square plus two m upon h cross का square E minus V psi is equal to zero. ये थ्री डी में आ गई। अच्छा, इसको और कैसे लिख सकते हैं, जो इतना पार्ट है ये, इसको इतना ना लिख करके आप शॉर्ट में भी लिख सकते हैं। कैसे, इसके जगह आप नेबला ऑपरेटर यूज कर सकते हैं, delta del square psi plus two m upon h cross square E minus V और साई इक्वल टू में जीरो। यहां पर हमने यूज कर दिया नेबला ऑपरेटर, तो ये हमारे पास है। तो this is the required Schrodinger wave equation in three D time independent. Clear है, ये क्या है, टाइम इंडिपेंडेंट है। चलिए।
अब यहाँ पर जरा ध्यान दीजिएगा, ये तो हमारे पास Schrödinger wave equation आ गई वन डी में, ये हमारे पास आ गई थ्री डी में। अगर आपको कभी कभी Schrödinger wave equation पूछ लेते हैं for free particle, for free particle. अब फ्री Particle का क्या मतलब है? देखिए फ्री Particle का मतलब है कि Particle के अंदर कोई पोटेंशियल एनर्जी नहीं होगी, कोई भी पोटेंशियल एनर्जी नहीं होगी। तो फ्री Particle का मतलब है पोटेंशियल एनर्जी जीरो। तो फ्री Particle के लिए Schrödinger wave equation क्या आएगी, यहाँ पर v की वैल्यू जीरो पुट कर दो, आंसर आ जाएगा। तो ये क्या आ जाएगी, for free particle del square del square, या इसको कहा जाता है nabla operator psi plus two m upon में h cross square E minus V और psi, sorry E minus V नहीं, वी तो जीरो हो गया है ना, वी क्या हो गया, जीरो हो गया है। तो यहां पर आएगा ई और साई इक्वल टू में जीरो। तो यहाँ पर ये हमारा पूरा हो गया डेरिवेशन। अगर आपसे फ्री Particle के लिए पूछा जाए तो ऐसे लिखना है, थ्री डी में पूछा जाए तो ऐसे लिखना है, ये वन डी में। तो Schrödinger wave equation मैंने आपको Time-dependent भी बता दिया, टाइम इंडिपेंडेंट भी बता दिया, है ना। ये जो टाइम इंडिपेंडेंट वाली इक्वेशन है इसको आप Time-dependent वाली इक्वेशन से भी फाइंड आउट कर सकते हैं। कैसे फाइंड आउट करेंगे, देखिए उसके क्या, उसके लिए आपको करना क्या होगा, जो Time-dependent Schrödinger इक्वेशन है उसको आपको लिखना होगा और उसमें जो जो पैरामीटर है, जैसे उसमें del two psi upon del x square है तो आपको उसको फाइंड करना होगा, del del psi upon del t है उसको फाइंड करना होगा और फाइंड करके उस इक्वेशन में पुट कर देंगे और सिंप्लीफाई कर देंगे तो आपके पास ये आ जाएगी। लेकिन ये तरीका ज़्यादा आसान है क्योंकि जनरली कभी पूछा नहीं जाता है कि आपको जो time independent Schrodinger wave equation derive करनी है वो डिपेंडेंट की हेल्प से करनी है। अगर डिपेंडेंट की हेल्प से करने के लिए पूछा जाएगा तब आपको करना पड़ेगा, लेकिन जनरली पूछा नहीं जाता, आपको डेरिवेशन पूछा जाता है तो आप इस तरीके से डेरिवेशन कर सकते हैं। ठीक है, चलिए तो दोनों इक्वेशन हमारी कंप्लीट हुई। अब यहाँ पर एक छोटा सा टॉपिक और है जो बहुत बार यूनिवर्सिटी एग्जाम में दो नंबर में पूछा जाता है। क्या पूछा जाता है? Physical interpretation of wave function, या जिसको हम कहते हैं Born interpretation of wave function, यानी कि यहाँ पर wave function की फिजिकल सिग्निफिकेंस आपसे पूछी गई है। तो wave function क्या होता है ये तो मैं आपको बता चुका हूँ, है ना। ये देखो स्टार्टिंग में तो मैंने wave function की डेफिनेशन लिखी है, तो wave function क्या है ये मैं आपको बता चुका हूँ, है ना। wave function क्या रिप्रेजेंट करता है? Particle की पोजीशन को रिप्रेजेंट करता है कि स्पेस में Particle की पोजीशन क्या है। क्लियर है? या कह सकते हैं आप वेव की पोजीशन को रिप्रेजेंट करता है, या the quantity whose variation built up matter wave, एक ऐसी क्वांटिटी है जिसके वेरी करने से matter waves क्या होती है, बनती है।
लेकिन हमसे पूछा फिजिकल सिग्निफिकेंस, तो ध्यान दीजिएगा जरा, दूसरा पॉइंट इंपॉर्टेंट है, the wave function is a complex function. Wave function जो होता है कॉम्प्लेक्स फंक्शन होता है, and the satisfactory interpretation of wave function, wave function का जो सेटिस्फैक्टरी इंटरप्रिटेशन है वो किसने दिया है? मैक्स बॉर्न ने दिया इन 1926। इसीलिए इसको कहा जाता है कि Born interpretation of wave function. मतलब ये वो साइंटिस्ट है जिन्होंने wave function के फिजिकल सिग्निफिकेंस को बताया था। क्या बताया था आप जरा ध्यान देना, यहां पर इसका मेन जो आंसर है वो ये है, according to him, according to him the probability of finding a particle at any point in space. Space मतलब अगर स्पेस की बात कर रहे हैं तो तीन कोऑर्डिनेट आते हैं एक्स वाई और जेड। तो देखिए इन्होंने क्या कहा कि किसी भी पार्टिकल को स्पेस में फाइंड करने की जो प्रोबेबिलिटी है, देखिए इससे पहले अगर हम बात करें हेसनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल की, एक प्रिंसिपल होता है हेसनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल, जिसमें बताया गया है कि हम किसी भी पार्टिकल की एग्जैक्ट लोकेशन पता नहीं कर सकते, क्योंकि अगर हम उसकी पोजीशन पता करने की कोशिश करेंगे तो उसका मोमेंटम चेंज हो जाएगा, मोमेंटम को फाइंड करने की कोशिश करेंगे तो पोजीशन चेंज हो जाएगी, तो एग्जैक्ट पोजीशन को पता करना क्या है, डिफिकल्ट है। तो इन्होंने क्या कहा कि पार्टिकल की हम एग्जैक्ट पोजीशन पता नहीं कर सकते, लेकिन हम प्रोबेबिलिटी तो फाइंड कर सकते हैं। तो वही देखो यहाँ पर लिखा है कि according to him probability of finding a particle at any point in space at a given time t is proportional to mod of psi का स्क्वायर। यानी कि जो साई जो wave function है, अगर हम इसके मॉड का स्क्वायर कर दें तो स्पेस में पार्टिकल को फाइंड करने की जो प्रोबेबिलिटी होगी वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी किसके, साई स्क्वायर। क्लियर है? Which is the which is called probability density, इसको हम कहते हैं प्रोबेबिलिटी डेंसिटी फंक्शन। और जो साई है वो क्या है, प्रोबेबिलिटी एम्पलीट्यूड है, यानी कि wave function क्या है, प्रोबेबिलिटी एम्पलीट्यूड। तो this is the physical significance according to Max Born. Clear है? Since the particle is certainly, अब देखो आगे क्या लिखा है, since the particle is certainly somewhere in the space, भैया ये तो कंफर्म है ना कि पार्टिकल स्पेस में कहीं ना कहीं होगा, तो इसका मतलब ये है पूरे स्पेस में पार्टिकल को फाइंड करने की जो प्रोबेबिलिटी होगी वो वन होगी, क्योंकि पूरे स्पेस में कहीं ना कहीं तो होगा ही, और अगर वो कहीं ना कहीं है, सर्टेन मतलब सर्टेनिटी आ गई यहाँ पर, अगर पार्टिकल कहीं ना कहीं स्पेस में है तो स्पेस में पार्टिकल को फाइंड करने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, वन होगी। और उसको जो हम मैथमेटिकली लिखते हैं वो इस तरीके से लिखते हैं ट्रिपल इंटीग्रेशन के फॉर्म में। तो दिस इज द प्रोबेबिलिटी और किसके इक्वल होगी, वन के इक्वल होगी। And this is called the normalise condition, और इसको हम नॉर्मलाइज कंडीशन कहते हैं, एंड साई इज कॉल्ड नॉर्मलाइज। तो मुझे लगता है ये Physical interpretation आपको समझ में आ गया होगा। आगे यहाँ पर ये जो पॉइंट है, इस पॉइंट को हम आगे पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में कि जो Schrodinger wave equation होती है उसका जो सॉल्यूशन होता है, है ना। देखिए the value of energy which Schrodinger wave equation time independent can be solve are called. तो Schrodinger wave equation को सॉल्व करके जो एनर्जी की वैल्यू आती है उसको आइगन वैल्यू कहते हैं, और कॉरस्पॉन्डिंग और वहां से जो wave function हमें मिलता है उसको हम आइगन फंक्शन कहते हैं। ये हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर कैलकुलेट करेंगे Schrodinger wave equation की हेल्प से। देखिए हमारा जो नेक्स्ट लेक्चर है उसमें हम पढ़ेंगे particle in one dimension box. तो एक्चुअल में वो इसी की एप्लीकेशन है Schrodinger wave equation की।
क्लियर है? तो नेक्स्ट लेक्चर हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है, वहां पर हम particle in one dimensional box पढ़ेंगे, इंपॉर्टेंट डेरिवेशन वहां पर करेंगे जो कि यूनिवर्सिटी एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है, और न्यूमेरिकल भी करेंगे क्योंकि particle in one dimensional box से न्यूमेरिकल भी आते हैं। क्लियर है ना? Characteristics of wave function, तो wave function की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती है कि इट मस्ट बी नॉर्मलाइज होना चाहिए, इट मस्ट बी फाइनाइट होना चाहिए हर जगह पर, it must be single value function होना चाहिए, and it must be continuous and its first derivative should be continuous. मतलब ये फंक्शन कॉन्टिन्यूअस होना चाहिए और इसका फर्स्ट डेरिवेटिव भी कॉन्टिन्यूअस होना चाहिए। तो देखिए दो नंबर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप ऐसा नहीं, देखिए एक चीज का ध्यान रखना, कुछ स्टूडेंट क्या करते हैं कि जो इंपॉर्टेंट पार्ट होता है उसी को नहीं लिखते, बाकी सब लिख देते हैं। अगर ये आपसे दो नंबर में पूछा जाता है तो आप ये जो पॉइंट है, ये एक पॉइंट और ये पॉइंट, इन दोनों पॉइंट को आपको जरूर लिखना है और कोशिश करना कि ये भी लिख दें। तो ये तीन पॉइंट तो आपको लिखने ही है दो नंबर में, बाकी आप और लिखें या ना लिखें। बात समझ में आ गई? चलिए अब यहाँ पर जो मैंने आज पढ़ाया आपको, यहाँ से जो क्वेश्चंस बनते हैं तो किस टाइप के क्वेश्चन यहाँ पर बनते हैं, देखिए बहुत सिंपल है। आपको यहाँ पर पूछा जा सकता है derive time dependent Schrodinger wave equation, तो आपको time dependent Schrodinger wave equation को ड्राइव करने के लिए आ सकता है, तो आपको ड्राइव करना आ गया होगा। टाइम इंडिपेंडेंट भी आ सकता है, तो ये दोनों लॉन्ग क्वेश्चन है, सेवन सेवन मार्क्स में पूछे जाएंगे। Explain the physical significance of wave function, और wave function का जो फिजिकल सिग्निफिकेंस है उसको आपको एक्सप्लेन करना है। ये दो नंबर में पूछा जाता है या किसी लॉन्ग क्वेश्चन के साथ में अटैच होकर आ जाता है। बात समझ में आ गई? तो यहाँ पर हमारा आज का जो टॉपिक था वो कंप्लीट हुआ। अब आपको इस टॉपिक को एक बार रिवाइज करना है, अपने आप इसको प्रैक्टिस करके देखना है डेरिवेशन को, और उसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे particle in one dimensional box. Okay, thank you very much.